कुम्ब लगता है बारा साल में एक बार और ये लगता है उजयन, प्रयागराज, नासिक और हरिद्वार में तो इस बार का कुम्ब लगा है महा कुम्ब हरिद्वार में यहां लोग बहुत अच्छे से स्नान लेकर रहे हैं और भीड है और जैकारा गंगा मईया का लगा के स्नान कर रहे हैं जूते रखने चपले रखने सब रखने की आपको फैसलेटी मिलेगी नहाने के लिए भी यहा सूरे देव को जल अर्पित करते हुए गंगा मैया को जल चढ़ाते हुए लोग बहुत स्नान कर रहे हैं अभी सुबह सुबह का जमें हैं और चांद आपने देखा यह अभी है अब धीरे-धीरे दिन उगेगा और यह सूरे देव आस्मान में आते हुए अब हम दीपक दान करेंगे हर्की पौडी का जल बहुत पवित्र होता है इसलिए हम कैनी ले रहे हैं बाहर भाईया से और हम आगे बढ़ेंगे कैनी लेकर गंगा की हर्की पौडी पर यहां पर बहुत सारे मंदिर हैं तो गंगा मैया के भी बहुत सारे मंदिर हैं सूर्य मंदिर आपको हर मंदिर मिलेंगे हर भगवान जी के तो आप यहां आईए प्रणाम करिए दर्शन करिए अपना इच्छित पल मांगिए वर मांगिए और जो आप चाहें मांग सकते हैं जो आपको लगता है अपनी शुरद्धा से विश्वास से करिए बहुत सारे पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है बहुत सारे बहुत अच्छे नामें कर्षागान के सबके दर्शन करिए और हरकी पौडी से ही आप गंगा जल भर के घर लाएए क्योंकि यहां का जल सबसे सा और पवित्र होता है बैसे गंगा-जल्वास है अपने आप पे पवित्र है पर यहां का गंगा जल हमीशा से ही घर लाने की लिए उसा माना गया है कि हरकी पौडी करेंगे पेट पूजा शुरू बहां से उठे हुए हैं तो कुछ खाना तो बनता ही है तो चलिए पूरी चोले गरम-गरम बन रहे हैं आईए चलिए अब हम अगये हैं प्रेट पूजा करने यहां पर पंजाबी भावेबर और हमने से पेल ओर्डर दिया है यह बेटो आधा प्राऑ में हम अचहा लेंगे हैं किammal अच्छा लिए होगे हैं रहां गरम आए जुरू आपधिए आघ्यकरम यह बनले अभी इतने बड़े फटूरे हरी गवारे स्पेशल खाली पोड़ी पर फटूरे और ये छोले छोले के अंदर है आलू तो हम भी को करने वाले टेस्ट काफि बड़ा फटूर है बहुत तेस्ट की है बहुत तेस्ट तो आप आगया है बड़ा साथ पंदूरी आलू प्रांधा देनी इसको हम यह करते हैं टेस्ट अब्रादे कहता है देख सकने हैं इसी पिलिंग आलू से भड़ी है बहुत कुस्पी अच्छे देख स्टिल्ड हुआ हुआ पूजा के बाद हम आगे चलते हैं मां मंसा देवी के तरफ मंसा देवी का पैदल रास्ता भी है वह आपको एक से डेड़ घंटा लगेगा पैदल चनने में तो हम जा रहे हैं उरन खटोला से यहां पर सब रेट्स दिये गए हैं 122 रुपीज आने जाने की टिकेट के पैसे अब हम चा रहे हैं मंसा देवी बैठकर थायए हम उरन गटोले में बैट गए हैं और अब हम जा रहे हैं मनसा देवी के और अब मैं आपको दिखाँगी सारा ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल नसारा मैं इंजॉई कर रहे हूं व्यू गंगा मया नीचे हैं पहाडिया हैं सुन्दर सा व्यू हैं मज़ा ही आजाता है तो यह हम उरन गटोले में बैट कर जा रहे हैं मामंसा देवी के मंदिर इसमें आप सिर्फ पांच मिनट में मनसा देवी पहुंच सकते हैं बहुत ही सुन्दर नजारे को देखते हुए हम चल रहे हैं मंसा देवी की तरफ और ये बहुत ही अच्छा और पवित्र स्नान है जहां आपको दर्शन करें माव के और आपको आशिरवाद ले अपना जैमा मंसा देवी हम मंसा देवी के में इंटरेंस से पहुंच गए हैं अ अब यहां पर भी हम बाकी साही देवी तरफ दर्शन करेंगे पंडेजी से आशिरवाद लेंगे मा वैशनो देवी की दर्शन भी हमने मंसा देवी में कर लिये हैं काल भैरो बाबा के भी और खाने पीने की कोई दिखते नहीं है जो आप चाहें जलेबी पकोड़ा कचोड तिक की सब मिलेगा तो अब हम आ गए हैं हरियर आश्रम में जो भी हरिद्वार में हैं और उत्राखन टूरिजम का बोर्ड लगा हुए है क्या-क्या देख सकते हैं अब यहाँ हम आए हुए हैं मृतिन जय मंदिर में यहां पर हमें पंडे जी ने बताया गुरू जी ने कि शिवजी की जब शादी हुई थी तो वो यहां पर ही तयार हुए थे और वो ऐसा माना जाता है कि सुभा और शाम को वो यहां होते हैं और दुपहर के समय वो जाते हैं दक्ष टेंपल में जहां पर उनका ससुराल माना जाता है जहां पर मा सती रहती थी तो यह है उनका घर और अब उसके बाद हम जाएंगे शिपजी के ससुराल जाने की दक्ष टेंपल में चलिए आपको दिखाते हैं अमृतिंजे के मंतर से काल मृत्यू के भाय से मुक्ती मिलती है तो मनुष्ये को ये मंतर जरूर जाब करना चाहिए की नगरी में हरिदवार में महादेव की दर्शन करें इतनी त्रिप्ति और शांती मिलती है मज़ा आजाता है ये देखिए मेरे पीछे जो ये आपको पेड़ दिख रहा है भव्य पेड है ये रुद्राक्ष का पेड़ है इसमें रुद्राक्ष मिलता है और ये मुझे एक रुद्राक्ष मिला भी है पंडी ची रुद्राक्ष की बारे में बताओगे जोड़ सा जो उनके लिए सुछा के लिए सुछा के लिए है अच्छा ये पेड़ से निकला है अच्छ तो बहुत सारे देखे होंगे पर ये सब असली पेर से उत्रे होई रुदराक्ष है बिलकुल असली तो अब हम आखरी में पहुँच रहे हैं दक्ष टेंपल जो की है शिवजी का ससुराल और सती माता का जन्स्थान यहीं पर उन्ने शादी की थी शिवजी से और यहीं पर उन्ने अपना शरीर दियागा था तो हमारी र्यात्रा हो गई है मंदी हमने बहुत अच्छे दर्शन किये हैं और अब उरन कटोला में बैठकर वापस जा रहे हैं हर्की पाड़ी पर तो आप भी आईए यहां पर हर्की पाड़ी पर स्नान के लिए खाईए पिये और अब मंसा देवी के मंदिर में मथा के बताये थैंक यू